गुड मॉर्निंग स्टूडेंड वेलकम उटी एसेंदाइ स्कूल बच्चो आज हम कक्षा तीन की हिंदी फ्याकरण पुस्तक पंखुडी का पार्ट एक भाषा का अध्यन करेंगे भाषा के बारे में आप सभी जानते हूँ कि भाषा क्या होती है मैं जो बोल रही हूँ वह क्या है भाषा है आप बोलते हो दूसरों से बाते करते हो यह सब क्या है यह सब भाषा ही है आप अपने पुस्तक में देखोगे एक छित्र दिया गया है उसमें बच्चा अपनी मा से कुछ वार्टालाब या बात कर रहा है एक बच्चा है वह अपनी ममी से पूस्ता है ममी आप क्या बना रही हो तो ममी किया जवाब देती है बेटा मैं आपके लिए पराठा बना रही हूँ ठीक है, बेटे ने ममी को कुछ बोला तो ममी ने उसको सुना और उसका जवाब दिया तो इन दौनों के भी जो बार्थलाप है वो किस माध्यम से हो रही है भाषा के माध्यम से हो रही है उपर बने चित्र में बच्चा अपनी ममी से बोल कर पूछ रहा है तथा उसकी मम्मी सुनकर उसकी बात का जबाब दे रही है कहने का आर्थ यह है कि हमें अपनी बात दूसरों तक पहुचाने के लिए बोलना पड़ता है बात सुनकर दूसरा व्यक्ति उसे समझता है फिर उत्तर देता है ऐसा हम भाशा के द्वारा ही करते हैं क्या मतलब हुआ इसका इसका मतलब यह हुआ कि अपने मन की बात को दूसरों तक पहुचाना और दूसरों के मन की बात को सुनना और समझना ही क्या है भाशा है भाषा फेहमाध्धम है जिसके द्वारा हम अपनी बात को बोल कर या लिख कर दूसरों तक पहुचाते हैं भाषा क्या है भाषा को हम बोल कर भी दूसरों तक पहुचा सकते हैं और लिख कर भी पहुचा सकते हैं हम दूसरों की बात को बूल कर भी सुन कर भी समझ सकते हैं और कोई चीज लिखी हुई है उसको हम देख कर भी समझ सकते हैं कुछ लोग इशारे से अपनी बात दूसरों तक पहुचाते हैं पशू पक्षी भी अपनी बूली में एक दूसरे से बात करते हैं परंतु जानबरों की बुली भाशा नहीं कहलाती है। अब इसमें भाशा की परिवाशा दे रगी है। तो बच्चो आपको यह परिवाशा याद करनी है। जिस माध्यम के द्वारा हम अपने विचारों का आदान प्रदान करते हैं उसे भाशा कहते हैं। समझ में आगया होगा आपको यहाँ तक यह भाशा क्या होती है। जिस माध्यम के द्वारा हम अपने विचारों का आदान प्रदान करते हैं उसे भाशा कहते हैं। अब पढ़ते हैं हम भाशा के प्रतार। भाशा के तीं प्रकार होते हैं। पहला है मौकिक भाशा, दूसरा है लिखित भाषा और तीछा है सांकेतिक भाषा मौकिक भाषा मूं से जो हम बोलते हैं लिखित जिसको हम लिखते हैं और सांकेत यानि ये संकेत करना इशारे की दोरा अपनी बात को समझाना तो ये क्या हो गया सांकेतिक भाषा हो गई अब सबसे पहले आप अपनी पुस्त कि लविएक्त कर तेटे ₤ बौर कर रहे हैं ल Commerce दीओ तो यहां पर इन पर जो जो भात बां सकते हैं। हम डोस 20 दक अ गड़ा है उसको सुनेगा लेकर शोग बोलना पड़ेगा। इसी तरह दो विएकति पास पास था मोद कर दूझा सब्यात है। हम जो कुछ बोल कर व्यक्त करते हैं, तथा तूसरा उसको सुनकर समझता है, उसे मौखिक भाषा कहते हैं, आपको समझ मा गई हुगी मौखिक भाषा कि अपनी बात को दूसरों तक पहुचाने के लिए हमें बोलना पड़ता है, तो वो कौन सा माध्यम हो गया, वह मौखिक हो गई, अब है लिखित भाषा, लिखित भाषा क्या होती है, जैसे की लिखित है इसका नाम, यानि कि जो चीज लिखी हुई है, उसको हमें दूसरों तक पहुचाना है, हम जो कुछ लिखकर व्यक्त करते हैं, तथा दूसरा उसे पढ़कर समझता है, उसे लिखित भाषा कहते हैं जैसे हम पत्र लिखते हैं तो हमें अपनी बात अपने मित्र या किसी family या कहीं किसी को भी पहुचानी है तो हम अपनी भावनाओं को व्यक्त कैसे करेंगे लिख कर करेंगे तो सामने वाला उसे क्या करेगा पढ़कर समझीगा इसी प्रकार कोई चीज लिखी हुई है निवन्द है पत्र पत्रिकाओं में जो भी आर्टिकल्स लिखे आते हैं कुछ भी है ये सारे लिखित भाशा का उधारण है तो एक बार फिर हम जो कुछ लिखकर व्यक्त करते हैं तथा दूसरा उसे पढ़कर समस्ता है उसे लिखित भाशा कहते हैं त था, दूसरा उसे देखकर समझता है, उसे सांकेतिक भाशा कहते हैं, आप चित्रों में देखोगे, एक बालक सो रहा है, और सुबह का टाइम है, मुर्गा अपनी बाग दे रहा है, यानि कि वो कुकडू कु बोलता है, तो हमें पता चल जाता है, कि सुबह हो चुकी है, और दूसरे चितर में देखोगे ट्रेन में जो गाड होते हैं जो जंडिया फेराते हैं तो इसका हम क्या मतलब समझते हैं कि आगे कोई खत्रा नहीं है गाड़ी जो ट्रेन है या जो रेल गाड़ी है वो आगे से आराम से आगे जा सकती है उसको जाने में कोई प्रॉब्लम नही तो यह होगे भाषा के प्रकार कौन-कौन से होते हैं मौकिक भाषा लिखित भाषा और सांकेति भाषा अब हम आगे बढ़ते हैं विभिन भाषाएं कौन-कौन सी हैं विभिन भाषाएं भारत के विभिन राज्यों में अलग-अलग भाषाएं बोली जाती हैं जैसे पंजा पाल में बंगाली, केरल में मलियालम, असम में असमिया और तमिल नाडो में तमिल राधी भाषाएं बोली जाती हैं। समझ मैं आपको बच्चो कि जब कोई भाषा किसी संपूर्ण रास्ट की अधिकांश भाग पर बोली जाती हैं तो वह उस रास्ट की क्या कहलाती हैं। दूसरा सवाल उड़ता है कि हिंदी की लिपी का नाम क्या है तो क्या है हिंदी की लिपी का नाम। तो आपका जवाब होना चाहिए कि हिंदी की लिपी का नाम देवनागरी है क्योंकि यह देवनागरी लिपी में ही लिखी जाती है अब लिपी क्या होती है? हर भाशा को लिखने का ढंग भी अलग-अलग होता है हम बोलते हैं, अलग-अलग तरीके से बोलते हैं, ठीक है, अपनी भाषा में क्या करते हैं, तीन प्रकार की होती है, मौकिक होती है, लिखी तुगर सांकितिक होती है, ठीक हम जब किसी चीज को लिखते हैं, तो उसके भी कुछ तरीके होते हैं, उसके भी कुछ धंग होते हैं और हर भाषा को लिखने का अलग धंग होता है और लिखने का जो यह तरीका होता है इसी को हम लिपी कहते हैं आपको समझ में आगया बच्चों लिपी क्या होती है कि जो लिखने का जो तरीका या जो प्रकार या जो धंग है उसी को हम लिपी कहते हैं अब आपके पुस्तक मे देखोगे एक तरब भाषा दे रखिये, आके उसकी लिपी दे रखिये, सबसे पहले पढ़ेंगे हम हिंदी की लिपी, हिंदी भाषा की लिपी कौन सी है, देवनागरी है, उर्दु भाषा की लिपी फार्सी है, अंग्रेजी भाषा की लिपी रोमन है, पंजाबी की लिपी गुरु मुखी है अब एक भासा और संस्कृत संस्कत भाषा की लिपी भी देवनागरी ही होती है तो इस प्रकार हिंदी और संस्कत भाषा दोनों देवनागरी लिपी में ही लिखी जाती है इन दोनों की लिपी का नाम एक ही है और वो क्या है देवनागरी तो बच्चों इस पुस्तक में पढ़ा भाशा, भाशा के प्रकार, लिपी, रासवाशा, आदी, इसमें कुछ शिक्षन के संकेत है, यह आपको नहीं पढ़ना है, लेकिन आपकी जानकरी के लिए बता दू, कि भारत के बिफन राज्यों में बोले जानी बाले भाशाओं के वारे में आपक पहले है, अपने विचारों को एक दूसरे तक पहुंचाने का मादम भाशा कहलाता है, आपको किलियर हो गया होगा कि अपने बातों को या अपने मन की विचारों को दूसरों तक पहुंचाना क्या कहलाता है, भाशा के तीन प्रकार होते हैं, पता चल गया होगा कौन-कौन से होते हैं मौकिक भाषा लिखित भाषा एबं सांकितिक भाषा तीन प्रकार होते हैं भाषा के कौन-कौन से मौकिक भाषा लिखित भाषा और सांकितिक भाषा अब है भारत के विफिन राज्यों में अलग-अलग भाषाएं बोली जाती है जैसे पंजाब में पंजाबी ब बोली जाती है केरल में मलियालम बोली जाती है असम में असमिय बोली जाती है और बंगाल में बंगाली बोली जाती है इसी तरह और भी प्रांत है जिनमें भाशाएं अलग-अलग बोली जाती है प्रत्यक राश्ट की अपनी एक भाशा होती है प्रांतों की भाशा या राज् तरीके होते हैं उसको हम क्या कहते हैं उसको हम लिपी कहते हैं और जैसा कि मैंने आपको बताया था हिंदी और संस्कत की लिपी एक ही है जिसका नाम देवनागरी है उर्दू की लिपी का नाम फार्सी है अंग्रेजी को रूमन लिपी में लिखते हैं और पंजाबी भाषा को हम गुरु मुखी में लिखते हैं तो बच्चो आज आपका यह भाशा नामक जो पार्ट था वह समाप्त होता है अब जो आपका वर्क आएगा वो एक PDF में आएगा और आपको ग्रामर की हिंदी व्याकरण की कॉपी अलग नहीं बनानी है आपको क्या करना है आपको इसको जो composition पार्ट होगा जैसे कि निवन्ध है कहानी है पत्र लेकन है आदी को ही कॉपी में करना है तो बच्चो आपको यह भाश समझ में आ गई होगी धन्यवाद